हेलो, मैं Dr. Shalini Maheshwari Gangasheel Hospital से। आज हम Diabetes in Pregnancy पर बात करते हैं। Pregnancy में दो प्रकार की Diabetes हो सकती है। अ, कुछ मरीज़ वो होते हैं जिनको पहले से ही Diabetes की शिकायत है और कुछ लोग जिनको Diabetes की शिकायत नहीं है, फिर भी Pregnancy में उनकी शुगर लेवल्स हाई रहते हैं, ब्लड शुगर लेवल्स हाई रहते हैं। उसको हम लोग जेस्टेशनल Diabetes मेलिटस कहते हैं। अक्सर करके Pregnancy में Diabetes हो जाती है। जिन लोगों को पहले से ही Diabetes होती है उनके संग काफ़ी और परेशानी भी हो सकती है। जैसे अगर कुछ लोग डायबिटिक हैं तो उनको इनफर्टिलिटी की कि बच्चा नहीं हो रहा है, या अबॉर्शंस की, या बच्चे की ग्रोथ की, या कभी-कभी असमय बच्चे के, अम, पेट में ही मर जाने की शिकायतें सामने आती हैं। जिन लोगों को जेस्टेशनल Diabetes होती है उसका कैसे पता लगाया जाए, उसके लिए हम लोग कुछ टेस्ट कराते हैं जिसको हम लोग ग्लूकोज चैलेंज टेस्ट कहते हैं। Pregnancy में जब भी कोई मरीज़ आता है तो हम लोग उसको कहते हैं कि 75 ग्राम ग्लूकोज़ को पानी में पी के ठीक 2 घंटे के बाद ब्लड शुगर लेवल्स चेक करने चाहिए। अगर वो एक सीमा से ज़्यादा है या लगभग 200 से ज़्यादा है तो हो सकता है कि इस Pregnancy के दौरान उनको Diabetes की या शुगर लेवल हाई होने की शिकायत हो सकती है। कभी-कभी ऐसे शुगर के हाई होने का या Diabetes होने का रिवर्सेबल होता है। ऐसा नहीं है कि अगर एक बार Diabetes हो जाती है कि तो बाद में भी रहती है, बाद में ठीक होने लगती है जब बच्चा डिलीवरी हो जाता है। और लक्षणों की बात करें तो अगर Pregnancy में Diabetes है पहले से या हो गई है तो बच्चे का साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा रहता है। जैसे अगर कोई बच्चा 6 महीने की Pregnancy हमारे पास लेके आया तो ऐसा लगेगा जैसे उसको 7 मंथ की Pregnancy है। हमेशा लार्ज साइज़ बेबी की एक कंप्लेंट आती है। मरीज़ को सांस फूलने की शिकायत हो सकती है, पैरों में सूजन आ सकती है, या कोई भी अगर इन्फेक्शन हो रहा है तो वो ठीक नहीं हो रहा, वेजाइनल कैंडिडियासिस की बहुत शिकायत होती है, यूरिनरी इन्फेक्शंस की शिकायत होती है। तो अगर कोई भी ऐसा लक्षण लगता है कि आपको समय से पहले ज़्यादा सांस फूल रही है या आपको गर्भपात की हिस्ट्री रह चुकी है या कभी आपको ऐसा इलाज से बचा हुआ है, तो आपको इन सब बातों पे ध्यान देना चाहिए कि हम अपने शुगर लेवल्स चेक करवाते रहें, अल्ट्रासाउंड समय-समय पे करवाते रहें। एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर Pregnancy में Diabetes होती है या पहले से ही होती है तो बच्चे में कंजेनाइटल डिफेक्ट्स होने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। ख़ासतौर से अगर हम, अ, शुगर को कंट्रोल नहीं कर पाते, अनकंट्रोल्ड Diabetes के केसेस में बच्चों में जो डिफेक्ट्स होते हैं जैसे कि सिर नहीं बनना या पीठ में फोड़ा होना या सिर में पानी भर जाना या दिल में छेद होना, आ, कटा हुआ तालू होना, अन्य कई प्रकार की ऐसी बीमारियां हो सकती हैं जो उसके लिए बाद में जीवन के लिए घातक भी हो सकती हैं। तो हम लोग उनको यही सलाह देते हैं कि 4.5 महीने से लेकर के 6.5 महीने तक लगातार 2 या 3 अल्ट्रासाउंड, अ, ज़रूर कराने चाहिए, जिसको लेवल 2 या डिटेल्ड फीटल स्टडी कहते हैं। इससे 4.5 महीने से लेकर के 6.5 महीने तक कई सारे अंगों का लगातार विकास होता रहता है और किसी भी जगह पर किसी भी अंग में विकास में परेशानी आ सकती है, कोई भी डिफेक्ट अगर होता है तो वो दिखाई पड़ेगा। इसलिए महज केवल एक अल्ट्रासाउंड काफ़ी नहीं होता है, कभी-कभी 2 भी कराने पड़ सकते हैं, क्योंकि 24 वीक्स तक, 28 वीक्स तक भी मरीज़ के, बच्चे के 28 वीक्स तक भी कई सारे अंगों का विकास होता रहता है। तो कहने का मतलब यह है कि एक सीरियल अल्ट्रासाउंड की अलग महत्व है। सबसे लास्ट में जब बच्चा साढ़े आठ या नौ महीने का होता है तब शुगर के कंट्रोल पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि उन दिनों में शुगर का कंट्रोल करना काफ़ी चैलेंजिंग होता है और हम लोग ये सलाह देते हैं कि इंसुलिन थेरेपी पर मरीज़ को आ जाना चाहिए। इंसुलिन थेरेपी काफ़ी कारगर होती है, बच्चे का वेट भी ठीक रहता है, उसका स्वास्थ्य भी ठीक रहता है और शुगर कंट्रोल बहुत अच्छे से हम लोग कर पाते हैं। कई लोग इस चीज़ को अवॉइड करते हैं और उनको इससे डर भी लगता है, क्योंकि एक सुई से सुई लगाया जाता है तो थोड़ा डर भी लगता है, लेकिन सब ट्रेनिंग के बाद काफ़ी आसान हो जाता है। तो इससे डर को बाहर निकालना चाहिए, जो बीमारी है उससे हमें लड़ने के लिए हर तरीके से तैयार रहना चाहिए। Diabetes होने पर कुछ ख़ास तरीके के हमें टेस्ट भी कराने होते हैं, जैसे शुगर की टेस्ट जो ब्लड में है, पेशाब में शुगर का मात्रा जाना, और एक ख़ास टेस्ट होता है जिसको हम लोग ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन भी कहते हैं, जिससे पिछले तीन महीने का शुगर कंट्रोल का रिकॉर्ड भी सामने आ जाता है। अगर ये काफ़ी ख़राब स्थिति में है और मरीज़ दो या ढाई महीने पर ही आई है और मसलन उसका ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन सात, आठ या दस के आसपास होता है, तो हम लोग उनको सलाह देते हैं कि अगर हो सके तो मरीज़ बच्चे को ना रखे, क्योंकि उसमें फ्यूचर में डिफेक्ट्स होने के चांसेस होते हैं। या अगर वो रखती भी है तो उसको लगातार अल्ट्रासाउंड के साथ ही अपनी Pregnancy को कैरी करना होगा। Thank you.